अगर आप बहुत जल्द ही धनवान बनने वाले हैं तो आपको कुछ संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं। व्यक्ति के नसीब में जो होता है वो उसे मिलना ही है, चाहे कैसे भी मिले, लेकिन मिलने पहले ही प्रकृति कुछ संकेत देने लगती है जिनको हर कोई नहीं समझ पाता, लेकिन जिन्हें पता होता है वो समझ जाते हैं। जैसे कुछ संकेत आज हम आपको बताने वाले हैं। अगर आपको भी ऐसे संकेत मिल रहे हैं तो आप भी बहुत जल्द धनवान बनने वाले हैं। आइए जानते हैं वो कैसे संकेत हैं। पहले बोलिए शंकर भगवान की जय। और अब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन दबा लीजिए। शास्त्रों और पंडितों की माने तो शरीर के दाहिने अंग का फड़कना शुभ होता है। ये संकेत होता है कि आने वाले दिनों में आप धनवान बन सकते हैं। आसान शब्दों में कहें तो घर में सुख और समृद्धि का आगमन होगा। आदमी का दायां अंग और औरत बायां अंग फड़कना शुभ माना जाता है। अगर आपका भी दाहिना गाल और बाजू फड़कता है तो यह शुभ संकेत है। जीवन सुख दुख का संगम है। व्यक्ति के जीवन में दुख के बाद सुख जरूर आता है। खासकर साढ़े साती से पीड़ित व्यक्तियों पर अंतिम चरण में शनि देव की कृपा अवश्य बरसती है। इससे उनके आने वाले जीवन के रास्ते खुलते हैं। वहीं जब समय अच्छा होने वाला होता है, घर के मुख्य द्वारा के सामने आक के पौधे का उगना भी धनवान बनने का संकेत है। अगर आपके घर के सामने आक का पौधा उग रहा है तो यह संकेत है कि जल्द आपके घर धन का आगमन होगा। अगर आपके घर में काली चींटियों की झुंड है तो यह एक अमीर बनने का संकेत है। अगर आप अपने घर में काली चींटियों की झुंड देखते हैं तो समझ लें कि आपके घर मां लक्ष्मी जल्द ही आने वाली है। सरल शब्दों में कहें तो मां लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। यही आपके घर में बिल्ली बच्चों को जन्म देती है तो ये शुभ संकेत होता है। अगर कोई उड़ता हुआ जा रहा है और अचानक पक्षी द्वारा कोई कीमती चीज छत पर पर गिर जाए तो ये भी शुभ होता है। इसका अर्थ है कि आपके घर में सुख का आगमन बहुत जल्दी होने वाला है।
दोस्तों, हाथ में खुजली होना एक आम बात है, लेकिन अगर आपके दाहिने हथेली में लंबे समय से खुजली हो रही है तो यह शुभ संकेत है कि आपके घर बहुत जल्द धन का आगमन होने वाला है। वहीं दाईं आंख फड़कना भी धन के आगमन का शुभ संकेत माना जाता है। अगर आपको सपने में झाड़ू, उल्लू, घड़ा, बंसी, हाथी, नेवला, शंख, छिपकली, तारा, सांप, गुलाब आदि दिखाई दे तो यह धन प्राप्ति का संकेत है। अमीर बनने के कुछ उपाय भी हैं, वो भी हम आपको बता देते हैं, ध्यान से सुनिएगा। धनवान बनने के लिए लोग कई तरह के जतन करते हैं। कुछ लोग लक्ष्मी माता को पूजते हैं तो कुछ तुलसी का पौधा घर में लगाकर हर रोज घी का दीपक जलाते हैं। लेकिन हम आपको ऐसे पांच उपायों के बारे में बता रहे हैं जिनका जिक्र महाभारत में है। इन पर अमल करने से आपके धनवान बनने की संभावना काफी बढ़ जाती है। नंबर एक, आलस छोड़े। अमीर बनने के लिए यह बहुत जरूरी है कि इंसान को आलस्य त्यागना होगा और कर्मशील होना चाहिए। आज का काम कल पर टालने से बचना चाहिए। महाभारत के सूक्ति रत्न के अनुसार अगर आप ऐसा करने के काबिल बन सके तो धनवान बनने की संभावना बढ़ जाती है। नंबर दो, क्लीब यानी दुर्बल मन वाला व्यक्ति। ऐसे लोग पृथ्वी को भोग नहीं सकते और इस वजह से उसको धन प्राप्ति नहीं होती है। धनवान बनना है तो मन को दुर्बल नहीं बनने देना चाहिए। मन को हमेशा मजबूत रखना चाहिए, इससे तरक्की के रास्ते खुलते हैं और इंसान धनवान बनने की तरफ तेजी से कदम बढ़ाता है। नंबर तीन, दान करना चाहिए। एक दानवीर इंसान के धनवान बनने की संभावना काफी होती है। आपको धनवान बनने के लिए नियमित रूप से दान करना चाहिए। जो व्यक्ति दानी या उदार नहीं होता है उसे धन संपत्ति नहीं मिलती है। नंबर चार, घमंड से दूर रहें। अगर आपको हकीकत में धनवान बनना है और आप घमंडी हैं तो फिर इस बात की आशंका ज्यादा है कि आप धनवान नहीं बन पाएंगे। इसी वजह से जरूरी है कि घमंड से दूरी बना लें। याद रखें कि जो आलसी लोग हमेशा कुछ अच्छा होने के इंतजार में ही बैठे रहते हैं, लक्ष्मी उनसे उतनी ही दूर होती जाती हैं। नंबर पाँच, हमेशा मनमानी न करें। अगर आप धनवान बनना चाहते हैं और खर्च को लेकर आप मनमानी करते हैं तो यह अच्छी बात नहीं है।
धन खर्च के मामले में मनमानी ना करें। धन को इकट्ठा करके रखें ताकि आपके धनवान बनने की उम्मीदों को पर लग सकें और जल्दी धनवान बने। हमारी इन सब बातों का ध्यान रखिए और खुश हो जाइए। आपका भी अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको ये प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो comment में जय श्री कृष्णा जरूर लिख देना।